आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे Tata Motors के बारे में। Q4 का रिजल्ट आया है और सरप्राइज लॉस दिया है एक बिलियन यूएस डॉलर का। ये अच्छी खबर नहीं होगी, मार्केट थोड़ा सा नीजर्क रिएक्शन दिखाएगा और इसका रुझान यूएस के एडीआर लिस्टेड में आ चुका है ऑलरेडी। आउटलुक चैलेंजिंग है। आइए चलकर खबर का विश्लेषण करेंगे और आपको बताएंगे आपको करना क्या है इस स्टॉक में। अगर हम सबसे पहले बात करें दो खबरें ऑफिशियल न्यूज के accordingly as per BSE NSE website, इन्होंने फंड रेज करने के लिए फरवरी 24 एज पर ट्रेडिंग रूल अप्रूवल यहां पर उन्होंने 2600 करोड़ का अमाउंट रेज किया है और यह किया गया है through preferential issues conversion ordinary shares. तो इसके चलते हुए ये सारी की सारी जो प्रोसीडिंग होगी वो डेप्ट को कम करने के लिए होगी, फ्यूचर फंडिंग रिक्वायरमेंट के लिए और जनरल पर कॉर्पोरेट पर्पस के लिए यहां पर इसको ये यूज करेंगे। अब अगर हम बात करें इसके रिजल्ट की, तो रिजल्ट लाइन में नहीं है एक्सपेक्टेशन की। यहां पर अगर हम बात करें overall consolidated point of view की, तो फाइनेंशियल ईयर का ठीक ठाक रिजल्ट आया है, 41% इंक्रीज है। कीप इन माइंड बेस बहुत स्मॉल था और यहां पर प्रॉफिट बिफोर टैक्स और यहां पर बिफोर एक्सेप्शनल जो इनके एक्सपेंडिचर है उसको मिलाने के बाद में 5703 करोड़ का है। यहां पर चैलेंजेस जो आ रहे हैं जेएलआर की तरफ से आ रहे हैं, उनकी तरफ से उन्होंने वन टाइम का एक स्पेशल चार्जेस लगाए हैं जिसके चलते हुए एक बिलियन यूएस डॉलर का उनको लॉस हुआ है इस क्वार्टर में। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं क्या है प्रिंट मीडिया की न्यूज। तो देखिए यहाँ पर एज पर द रिपोर्ट बताया गया है 7600 करोड़ का एक बिलियन का लॉस है, जो कि परफॉर्मेंस तो अच्छी है क्वार्टर की, बट ये एक नेगेटिव न्यूज मानी जाएगी क्योंकि इस तरह का इतना बड़ा लॉस सरप्राइजिंगली नहीं दिखा सकते हैं एकदम क्वार्टर रिजल्ट के चलते हुए। रेवेन्यू जंप हुआ है ओवरऑल, पर यहाँ पर पेंडेमिक के होते हुए भी इन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है, वॉल्यूम अच्छे रहे हैं in terms of number of cars. तो ये एक चैलेंजिंग आगे एक टाइम बता रहे हैं एज पर देयर रिपोर्ट। दूसरी खबर है यहाँ पर जमशेदपुर में 5 दिन के लिए इनका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बंद कर दी गई है, जिसका इंपैक्ट सीधे के सीधे नंबर ऑफ कार्स इस क्वार्टर में पड़ेगा। चाहे मैं कंपनी कुछ भी बोले, पर यहां पर डिमांड भी कम रहेगी और प्रोडक्शन कम रहेगा, तो उसके आउटकम में चैलेंजेस होंगे दोस्तों। यहां पर आ, block closure of Jamshedpur plant from Tuesday May 18 से लेकर मई 22 तक, an internal communication what quoted by the new agency PTI. तो ये यहाँ पर इन्होंने अपने कम्युनिके-, मेल कम्युनिकेशन में सबको भेज दिया है कि ये इस तरह से इसको नीचे की तरफ को और ज्यादा झटका ना लगे। यहाँ पर दोनों खबरें थोड़ी सी नेगेटिव हैं इस स्टॉक में। आज का स्टॉक काफी मोमेंटम के साथ ऊपर चला था और देखिए इन्होंने कहा है कि आगे की जो टॉप लाइन है वो रिकवरी ऑन ट्रैक दिखा रही है, but outlook remain challenging in near term, क्योंकि ग्लोबल सेमीकंडक्टर शॉर्टेज है जिसकी वजह से कुछ महीने के लिए यहाँ पर एडवर्स इंपैक्ट रहेगा डिसरप्शन की वजह से। तो ये एक चैलेंजिंग पोजीशन है जो हमारे हिसाब से स्टॉक के लिए थोड़ा सा अच्छा साइन नहीं रहेगा। अब देखिए कल के कंपैरिजन में 321 के कंपैरिजन में इसका जो बंद हुआ था 332 का हुआ था। इनफैक्ट हाई जो इसने बनाया था 336 तक बनाया था। और अभी अगर एडीआर को देखें यूएस का तो वो ऑलमोस्ट फ्लैट है। तो ये लग रहा है कि 332 के लेवल की बजाय कल जब खुलेगा 321 के आसपास इसका ट्रेडिंग होगा। तो यहाँ पर जो लोग अगर कोई मोमेंटम के चलते हुए या फिर क्वार्टर रिजल्ट के एक्सपेक्टेशन में इसको लॉन्ग करके गए थे उनको एक झटका लगने वाला है। Please consult your financial advisor before investing. अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में डालिए और आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत है। आप हमारी मंथली सर्विस चाहिए तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय।